है आज का टॉपिक है सिट्रिक्स को के सब्सक्राइब कराता है सोपरेंट्स एक बहुत भी ज्यादा पावर्फु परड्रक्ट है जो की अप्लिकेशन एंड डेक्ट वर्चॉशन पोवाइट कराता है तोफरेंस फूम तुदेव आवार्ट में वाल्स भालत है दिखेज दिखेज इद वीडियो टैनिंग तुटोरियल तो फ्रैट्स हमारे बाने वाले सेशन यहां मिक सेप्रेट वीडियो जागमें लाइए जिस मैं सिप्रिक से से रेलिटेट सारे वीडियो से मैं पोस्ट करने वाला हूं okay so friends this is an introduction part only और इस introduction part में हम कवर करने वाले हैं what is required to set up a CITTEX test lab environment so friends as you can see on your screen right now we have three CITTEX certification available first one is CITTEX certified associates who is responsible for managing the CITTEX Gen desktop and second one is CITTEX certified professionals who is responsible for deploying the CITTEX Gen desktop and third one is CITTEX certified expert and who is responsible for designing the CITTEX lab or CITTEX Gen desktop so friends so friends what is CITTEX Gen desktop so friends CITTEX Gen desktop CITTEX environment का एक बहुत ही ज्यादा important part है उस particular topic पर हम separate videos बनाने वाले हैं हमारे आने वाले videos में okay so friends now let me switch my sprint so as you can see so friends ये एक particular physical machine है जिसको मैं यूस करने वाला हूं i5 processor है and 24 GB of RAM है okay so आप देख सकते हैं ये एक physical machine है with i5 processor Windows 10 operating system and 24 GB of RAM so friends मैंने इस machine में VMware workstation 15.5 time installed किया है so VMware workstation हम कैसे install करते हैं इसके लिए मैंने एक separate video बनाया हुआ है मैं link description में डाल होंगा आप वो वीडियो में refer कर सकते हैं okay so friends now let me switch my screen yes so friends as you can see so friends आप देख सकते हैं ये lab environment आपकी screen पर जो हम setup करने वाले हैं so friends हम VMware workstation में total six machine deploy करने वाले हैं so आईए हम review करते हैं one by one so friends जो हमारी पहले machine होगी जो first machine होगी वो हमारा domain controller होगा और इस particular machine में हमने ADDS, DSCP and DNS roles install किये हैं so friends ADDS, DSCP, DNS roles कैसे install करते हैं इसके लिए मैं separate videos बना चुका हूँ मैं description में link चाल दूँगा आप refer कर सकते हैं okay so friends हमारा जो domain controller है वो server 2019 पर configured है और हम इसे ऐसा domain controller use करने वाले हैं Citrix test lab में okay now coming to the second machine so friends हमारी जो second machine है जो सर्वर होगा जिसमें हम सिट्टिक्स के सारे रोल इस्टॉल करने वाले हैं so friends Citrix के सारे रोल बेसिकली एक हार्डवेर में इस्टॉल नहीं किये जाते हैं but as you know we have limited hardware resources तो अभी for testing purpose हम ऐसा करने वाले हैं बाद में सारे रोल सम सेप्रेट मशीन पर install कर सकते हैं so friends basically Citrix DC01 एक physical machine एक virtual machine होगी जिसमें हम से टिक्स के सारे रोल configure करने वाले हैं इस machine को मैंने 4GB RAM assign किया हुआ है और यह machine domain join machine है जो कि हमारा domain tech support.com उस domain पर इस machine को मैंने join करा दिया है ओके तो नाव कमीं टूदा थर्ड मशीन एंड फॉर्थ मशीन जैन सर्वर 01 जैन सर्वर 02 जैन सर्वर 01 जैन सर्वर 02 जैन सर्वर 01 जैन सर्वर 02 देखने वाले हैं ओके सो फ्रेंट्स नाव कमिंग टूदा फिप्ट एंड 6 मशीन जैट इस विंडोस एट क्लाइं 01 जीरो 02 जो जो दोनों मशीन हमारे एक क्लाइंट मशीन जो ऐसा वर्स्टेक्शन काम करेंगी हमारे सिप्लिक्स इंफा में ओके फ्रेंड्स वर्चुल मशीन पर मैंने विंडोस एट ऑपरिटिंग सिस्टम इस्टॉल किया हुआ है और दोनों मशीन को तो जीबी रहां जो जोएंट जो जोएंग से जोएंग जोएंट इस टेक्सपोर्ट को ओके फ्रेंड तो आप लोगों को एक बेसिक आईडिया समझ आ गया होगा कि कितनी मशीन समय क्रेट करनी हैं हमारे वर्चुल इंवल्मेंट में सुके सो फ्रेंड वन ओन इंपोर्टेंट तिंग जैसा कि हम जानते हैं आँ सब के पास इतना हाइली कंफिगार्ट हाडवेर नहीं होता है कि सारी की सारी वर्चुल मशीन सो क्रेट कर सके अटाइम सो इन टाइम मैं क्या कर सकता हूं हम जैन सर्वाइब जीरो टू को अभी नेगलेक्ट कर सकते हैं क्योंकि हमें अभी उसकी रिक्वार्मेंट नहीं पढ़ने वाली है और हम एक ही क्लाइंट मशीन के साथ काम कर सकते हैं सो एस अपनाव हम 8 प्लस 2 10 GB RAM माइनस कर सकते हैं हमारे 26 GB RAM के सटप में सो फ्रेंट इस सेटप के लिए कम से कम 16 GB RAM आपके सिस्टम में होना ही चाहिए अगर आपको पास 32 GB RAM है तो बहुत ही ज्यादा स्मूथ आपको मिलने वाला है बट 15 GB RAM सब्सेंट होगा इस पूरे टेस्ट लैप को क्रेट करने के लिए ओके फ्रेंट सो नाव लेट मी एंड़ स्लाइट शो ओके फ्रेंट सू जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं मैंने आल्लेडी कुछ मशीन क्रेट की हुए है लाइक जो हमारा डोमेन कं लाइन कर लेता हूं सबसे पहले करते हैं इस सारे टॉपिक्स पर मैंने सेपरेट वीडियो अल्री बनाए हुए मैं डिस्क्रिप्टर में डाल दूँगा आप वहां से सारी वीडियो रिफर कर सकते हैं अगर आपको कोई भी इस्वी आता है तो ओके फ्रेंट सो मैं लॉग देख सकते हैं कि हमारा होस्ट नेम जो है विंट्टू के 19 डी सी डियूर वन हैं डॉमें हमारा टैक्सपोर्ट डॉट कॉम आई प्ले अड्रेस आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर और यह विंडोस सर्वर 2019 पर वर्क कर रहा है तो फ्रेंड्स आप इस स्क्रीन पर कर सकते हैं ओक प्रेंड्स वो अवभिग सकते हैं डियसके RAW रोल की दो और पर जाएंगे डीस क्यों नहीं किया ऑद है विकौश करने वाला है जब हमें रहेंगी तस्टेप आपको followers तुया दोपốt-दिक नोटने रहेंगे नोट पन बताने वाला हुगी अधिशक्योआ करेंगे अधर्वाइस मैंने सेपरेट वीडियो अल्लेडी बनाया हुआ है लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा वहां से वह वीडियो को रिफर कर सकते हैं कि ओके फ्रेंड सो अब हम सेकंड मचीन ओपन करेंगे जो की जिसका होश्ण नेम सिट्रिक्स डीसी जीरो वन है और जो ऐसा जो ऐसा सिट्रिक्स सर्वर काम करने वाला है हमारे टेस्ट लेव इंवाल्मेंट में सो मैं लॉग इन कर लेता हूं कि ओके फ्रेंड सो ओके सर्वर मेनेजर को रिफ्रेश करेंगे ऑग जाता कि आप स्क्रेण पर देख सकते हैं हमारे सर्वर का होश्ण नेम से टीची हाइफन जीरो वन है एड़ इस सर्वर को हमने डोमेंट पर जॉइन किया हुआ है हमारा डोमेंट नेम है टेक्सपोर्ट नेम दुणाइट आप देख सकते हैं और यह सर्वर मेंडोश सर्वर 2019 पर रन हो रहा है सो फ्रेंड जरूर्य नहीं है कि विंडोश सर्वर 2019 ही आपको इस्टॉल करना है आप चाहें तो विंडोश सर्वर का कोई भी एडिशन इस्टॉल कर सकते हैं बट 2019 एडिशन सब्सक्राइब कर लेते हैं और मैं इस मशीन में लॉग इन कर लेता हूं कि पासफ़र्ट टाइप नहीं हुआ कि अब देख सकते हैं यह सिंपल वर्क स्टेक्शन मशीन है जो हमने डूमें से जोइन की हुई है और यह मशीन ऐसा वर्क स्टेक्शन काम करने वाली है हमारे सिट्टिक्स टेस्ट लेव इंट्राम में ओके फ्रेंड्स नाव कमिंटू दा फॉर्थ वन देट जैन सर्वर 01 अब देख सकते हैं यह मशीन अभी शेट डाउन है मैंने अभी जैन सर्वर का इस्टोलेशन नहीं क इस्टोल करते हैं और भी बहुत सारी कीजिए हम देखने वाले हैं सो फ्रेंड्स बिफोर स्टार्टिंग एनी डेमो मैं रिकमेंड करूंगा आप सिमिलर सेट अप अपनी फिजिकल मशीन या हार्ट वेर पर कर लिजिए ताकि आप मुझे स्टेप बाइस्टेप फॉलो कर सटेट अब प्रेक्टिस कर सकें हाव टू कॉ